स्वागत है दर्शको आपका एच्टूडे में इस समय हम उपायुक्त कार्याले के बाहर कड़े हैं और आज 24 तारीक है जैसे की के सरकार के दौरा घोशित किया गया है कि 24, 25 और 26 को अधिकारिक तोर पे जो है वो करमचारियों के लिए छुटी घोशित की गई है लेकिन मैं क कैमराबेन को कहूंगा कि कम से कम दिखाए कि इस समय जो भी जिला के आला अधिकारी है जैसे डी सी साहब है एडी सी हैं एस जी में इनकी गाडियां जो है वो उपायुक्त कार्याले में हैं और वो अंदर आये हुए हमीरपूर में किसी भी स्तीती से निपटने के लिए प् पीछे आप देख सकते हैं कि कहीं न कहीं जो कोविड नाइंटीन है इसकी बारे में जो है वो लोगों को जागरू करने के लिए बकाइदा होल्डिंग लगाई गई है क्योंकि परदेश के अंदर जो है वो इस समय लॉकडाउन की स्तीती जो है मुख्यमंति द्वारा 31 ता तो लोगों का आना जाना लगा रहते हैं सभी दुकाने बंद हैं जो नीड्स की दुकान जो सुबह थी लोगों को वो अपना समान लेके जा चुके हैं तो कहीं न कहीं दुकाने पूर्ण तरह से बंद हैं और अभी जो इका दुका गाड़ियं हैं वो जा रही हैं जिसको यह देखिए अभी भी लोग जो है जो यहां से समान अपना लेके जा रहे हैं उनसे बकाईदा पूश्टाज की जा रही है कहां जा रहे हैं कहां नहीं जा रहे हैं रोका जा रहा है लोगों को और जो तेनाती है वो आप पूरी तरह से सजगता है यह देखिए जो अधिकारी जो यहां जो होमगाड के जवान खड़े हैं उनको भी बकाइदा गलव्स दिये गए हैं और वो लोगों को सूचित कर रहे हैं कि आपने शहर जाना है कि नहीं जाना है मेरे पीछे देखिए मेडिकल का स्टोर खुला है जो जरूरी है उसके अलावा राशन की दुकाने खुल कहां जाना है कहां नहीं जाना है तो हम लोग ये चाहेंगे कि लोगों से भी हमारी अपील है कि केवल जब नीड है तब ही निकले ऐसे जो है वो आपको आने जाने की कहीं भी जरूरत नहीं है ताकि जो करोना के खिलाफ जो लड़ाई है वो आगे बढ़ाई जा सके अब हम अंदर की रफ चलते हैं आईए कहीं न कहीं जो अधिकारी हैं वो सारे लगे हुए हैं और हमें कहीं न कहीं लोग जो हैं वो टेलिफोन पे भी पूछ रहे हैं कि कहां क्या-क्या दुकाने खुली हुई हैं और क्या-क्या जो दुकाने हैं वो बंद हैं गाडियों में आप दे क्या लोगों से इन सभी की जो यहां अपील है वो बार-बार एक ही अपील की जा रही है कि लोग बाहर ना निकलें जो लॉकडाउन है उसका सही ढंग से इस्तिमाल करें ताकि सरकार को कोई भी जो है वो सक्त कदम इस चीज के लिए रोकने के लिए ना उठाना पड़े एस्टुडे के लिए उपाईट कारेले से हमीर पूर से अरविंदर सिंग